तो राहूल गांधी के बारे में क्या सोचते हैं, कुछ गाकर बता दीजे नहीं, उनका नाम लेते ही सूर बिगड़ जाता है आप अरे नाम लेना हो, गाना अगर सुनना हो, तो कोई अच्छा नाम लो भई जो लोग अच्छी बात करते हो, जब नाम ही लेते हैं, सूर इदर उदर सब गड़ चला गया, साही नहीं मिल रहा है मेरा, सा समझते हैं, बिल्कुल समझते हैं, सारे गाम बदनीजा, सानी दभा मगरेजा, अभी सुर है, सारे गारे गाम बदनीजा, अब आपने कहें, पता चले की रिंकिया की पापा की जगव कुछ और काने लगे हैं, देखिए, क्या होता है, मैं बताओं आपको, मेरा जो, मैं बहुत ट्रडिशनल पोलिटिसियन नहीं हूँ, मैं मेरे घर में कोई गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है, अभी तक, मैं दो बार सांसद रहा, मैं प्रदेश का अध्यक्ष रहा, और प्रदेश के अध्यक्ष में भी हमारा तीन साल का कारिकाल होता है, हम छे महीना ज्यादा रहे, और आम आदमी पार्टी तब सत्तर में सरसट सीट जीत के आई थी, जब मुझे अध्यक्ष बनाया गया, तीसरी बार MCD का चुना हो रह था, कोई नहीं बोल रहा था कि BJP जितेगी, मुझे कहा गया कि मनोस्तिवारी आप, आप सहीद हो जाओगे, छोड़ दो अध्यक्ष का पद, मैंने कहा पहले ही क्या है कि छोड़ू, जो होगा देखा जाएगा, मैंने कहा कि चल, एक बार और जाल फेंकरे मचेरे, ना जान किस मचली में बंधन की चाहा हूँ, मैंने पुरे मन से चुनाव लड़ा, और बहुत सारी मचलियां आ गए, नहीं, मचलियां, पर ये तो पुरानी बात हो गई, नई बात में राहूल गांधी कहते हैं, अब की बार 400 पार तो नहीं, डेड़ सो पर रुख जाएगी BJP, क्य इसलिए आपका बिगड़ जाता है, नहीं, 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 राहूल गांधी जी ही 400 पार करा रहे हैं, मदद कर रहे हैं आपकी, मिले हूए पीछे से, नरेंद्र मोधी जी का, 400 से प्लस सीटों से अगर उप्रदान मंतरी बनेंगे, तो उसमें राहूल गांधी जी का और उन उनके बच्चों में बराबर बराबर बांट देंगे, उन्होंने कहा है, उनका माइनोर्टी का मतलब ही मुसलिम है, आप बोलते हैं कि हम मुसलिम इस्टुडेंट्स को स्पेशल स्कॉलर्शिप देंगे, क्यों? मुसलिम इस्टुडेंट्स को ही मिलना चाहिए, हिंदु को ही मिलना चाहिए, सिख को ही मिलना चाहिए, बहुत जैन, पार्सी, जितने लोग हैं, क्रिस्चियन सब को मिलना चाहिए, हमारे देश का प्रत्यक विक्ति चाहता है, सभी धर्मों का सम्मान, हमारे डियने में है, भारत के डियने में है हम जा रहे हैं मंदिर पूजा करने लेकिन अगर मस्जिद दिग गया तो तुरा से सर जुग जाता है हमारा हम यह लगता है वहां भी कोई देवता है ठीक है वो अपने ढंग से हैं हम तो जो हम सत्य सनातन की बात करते हैं अभी मैंने एक गाना गाया था राम जी की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी कि जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम कहेंगे राम के थे राम के हैं हम राम के रहेंगे राम के थे राम के थे मतलब राम मतलब मर्यादा राम मतलब सत्य त्याग और उसमें हमारा धर्म कहता है कि रेस्पेक्ट एवरी रिलीजन तो फिर रेस्पेक्ट कहा है जब आप ओपनली हिंदू मुसलिम कह रहे हैं मुसल्मान को घुसपैटिया कह रहे हैं ये सवाल वे पच्छ उठाती है ये सवाल वे पच्छ उठाती है कि अगर आपको 400 पार होना ही है आप जीती रहे हैं तो हिंदू मुसल्मान पर क्यों आ रहे हैं हम तभी नहीं करते ले नहीं हमारे तो देखिए भाग